हेलो दोस्तों welcome back to another episode so मेरे प्यारे दोस्तों, मेरे जिगर के टुकड़ों सो कैसे हो आप सब? तो आपका बिलव्स फिर से हाजिर है एक न्यू ब्रांड एपिसोड के साथ। जैसा कि गाइस यार आप सबने मुझे सपोर्ट जो किया है, उसके लिए तहे दिल से शुक्रिया एंड नमस्कार। एंड यार आप सभी को मैं करता हूं ढेर सारा प्यार। तो गाइज यार आज आप सबके बीच लेकर आया हूं clan war league का अटैक, जो कि भाई लाइव अटैक करेंगे और सामने वाले अपोनेंट बहुत ही खतरनाक है, उनके साथ करेंगे हम लोग दो दो हाथ। तो गाइज यार जल्दी से आप भी आ जाओ। एंड यार गाइज वीडियो अगर अच्छा लगेगा तभी आप लाइक करिएगा एंड चैनल को सब्सक्राइब तो कर लीजिएगा ही गाइज फिर से, क्योंकि मौका तो देना बनता है गाइज। तो जल्दी से जाओ यार, चैनल को अगर सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबा के जल्दी से हमारे वीडियो सेक्शन में आ जाओ। तो let's go, चलते हैं अटैक पर। तो गाइज हम लोग आ चुके हैं अपने बेस के ऊपर। अभी गाइज यार बेस के ऊपर आने के बाद अब देखते हैं पहले बेस का हाल, और बेस का हाल तो अपना ठीक है, ओके। तो बेस का हाल अपना बढ़िया चल रहा है फिलहाल। अब clan war league का हाल देखते हैं। तो भाई हम लोग हारने वाले हैं, एक्चुअल में हारने वाले नहीं यार, एंड बिलव्स यार तो don't fear मेरे भाई। अभी मेरे बहुत सारे अटैक बाकी हैं। तो भाई इधर थर्टीन भरा हुआ है, तो मैं इसको भाई कम से कम थर्टी फोर्टीन तो मैं कर ही दूंगा, क्योंकि मेरे भाई फिफ्टीन के और थर्टीन के दोनों अटैक पड़े हैं मेरे। तो अभी एक ट्वेल्व का भी अटैक है, ट्वेल्व के अटैक से मैं ये वाली स्ट्रेटजी निकालने वाला हूँ, जो कि ये स्ट्रेटजी आप नहीं नहीं इससे तो मैं थर्टीन का ही निकालूंगा, और एक बता रहा हूँ मैं फिफ्टीन का बेस निकालूंगा ट्वेल्व से। आज मैं माइंड ब्लोइंग अटैक दिखाने वाला हूँ, इस बेस को मैं निकालूंगा ट्वेल्व से टू स्टार। तो गाइज यार आप लोग यार देखना जरूर और इस वीडियो को पूरा एंड यार गाइज अंत तक बने रहना, ठीक है। तो गाइज सबसे पहले हम लोग ट्वेल्व के बेस पे ही चलते हैं।
तो
गाइज हम लोग ट्वेल्व के बेस पे आ चुके हैं। अभी गाइज यार ट्वेल्व के बेस पे हम लोग आने के बाद अब देखते हैं ट्रूप कौन सा बनाया हूं। तो गाइज यार जैसा कि ट्रूप मैंने ये बनाया है, आप लोग सोचोगे कि ये कौन सा ट्रूप है, तो गाइज यार यही ट्रूप है, आप लोग देखना बहुत ही खतरनाक ट्रूप है। तो फिलहाल यार गाइज हम लोग को देखो सीज मशीन में क्या ले जाने हैं, हम लोग को सेम यही ले जाने, कोई टेंशन नहीं, बस इसके जगह हम लोग को हटाने हैं और इसकी जगह रखना है हम लोग को दो ये, ठीक है, बस और कुछ नहीं रखना है। ओके नाइस वन एंड हाँ चलो इसी को रख लेते हैं, ओके। और पैंतालीस एम की जगह, हाँ ठीक है, ओके खत्म किस्सा एंड टाटा बाय बाय हो गया। अभी गाइस यार मेरे पास है, अभी देखो ये मैं अटैक कर रहा हूँ, या तो सड़ेगा या तो टू स्टार होगा, दोनों में से एक ही होगा, क्योंकि मैं फिफ्टीन फोर्टीन पे अटैक कर रहा हूँ गाइस, तो मेरी थोड़ी दिक्कत हो सकती है, बट let's go, मैं इसी पे करूंगा अटैक। पहला हम लोग यार करेंगे यहाँ पे आर्चर, ठीक है, ओके नाइस वन। तो यहाँ पे हम लोग को भाई यटी को छोड़ देते हैं।
चलो भाई अभी गाइज यार ये तो मुझे यहाँ पे पता चल गया यहाँ बम नहीं है, ठीक है। तो अब बम नहीं है तो गाइज यार अभी हम लोग को क्या करना है, सिंपल से एक यहाँ पे ऐसे गिराना है इनविजिबल, और यहाँ पे ऐसे पूरे के पूरी अर्चर और ये क्लोन, ठीक है। बस उसके बाद देखो काम। चलो भाई चलो कोई नहीं, एंड हो चुका है अभी गाइज यार बूम बाम। अब गाइज यार क्या करना है हम लोग को, बस सिंपल एक इलेक्ट्रो यहाँ से छोड़ देना है, एक इलेक्ट्रो यहाँ से छोड़ देना है ताकि फनल बनता रहे और भाई इनकी ताता तैया होता रहे, ठीक है ना। एक एटी यहाँ से छोड़ना है, एक एटी यहाँ छोड़ना है, और पेक्का सारे के यहीं से, और यहीं से अपनी सीज मशीन, राजा रानी और भाई ये, और भाई सारे के सारे बॉलर, ठीक है। बस गाइज यही करते हुए जाना है अंदर की ओर। यहाँ पे एबिलिटी जाएगी ताकि ये बारबेरियन और सीसी को ना मार पाए। ओके भाई मुझे लग रहा है मैं फिफ्टी निकाल पाऊंगा गाइज, मुझे तो थोड़े से डाइवेट लग रहा है भाई, मैं फिफ्टी परसेंट ला पाऊंगा क्या? एंड गाइज मुझे फिफ्टी परसेंट लाने में टाइम लगेंगे भाई, जल्दी जल्दी। चलो यार क्या कर रहे हो, नहीं आ पाएगा गाइस, नहीं आ पाएगा भाई, प्लीज प्लीज स्केटर शॉट यार, मुझे जितना वैल्यू मिलना था मिला नहीं यार। I am very very sorry guys. Forty six percent तो फर्स्ट अटैक सर चुका है फोर्टी सिक्स परसेंट। हाँ गाइस कोई नहीं, उनतीस है अभी हम लोग का भाई मेन था, मुझे मालूम था यार कि मैं पूरी कोशिश करूंगा, बट यार सड़ गया यार, कोई नहीं कोई नहीं कोई नहीं कोई नहीं। चलो गाइस यार अभी हम लोग के ये अटैक था, अभी हमारे पास फिफ्टीन का अटैक है, ठीक है। चलो भाई इसी पे करेंगे अटैक। तो मुझे सब कुछ है ना मेरे पास, इनफ है। हाँ यस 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 सब कुछ इनफ है, ठीक है। चलो लेट्स गो गाइस यार अटैक कर लेते हैं हम लोग। पहले नंबर पे अटैक नहीं किया भाई जानबूझकर, क्योंकि यार मेरी पता नहीं अटैक होगी कि नहीं होगी। ए बाबू चलो भाई यहाँ पे करेगा धबाई और भाई <clears throat> भाई जल्दी से टीएच को ले, क्या कर रही है? नाइस वन। ईगल को ले ले, ईगल को ले, ईगल को ले, ईगल को, ईगल को, ईगल को भी, ईगल को भी। नाइस वन, ओपी। चलो भाई बहुत अच्छा आ, काम कर दिया अभी गाइस। इधर से अभी यहाँ से एक इलेक्ट्रो, यहाँ से एक इलेक्ट्रो, इधर से सारे के सारे इलेक्ट्रो जाएंगे, ठीक है। अब एक दो बेबी जाएंगे इधर से ऐसे, और इधर से भी आरसी जाएगी, और इधर से अपनी क्वीन और बारबेरियन जाएंगे, और इधर से ये भाई जाएगा अपना, ठीक है। मैं इसको इसलिए छोड़ा गाइस, टाइम अपना बचेगा। चलो भाई यहाँ पे मुझे एबिलिटी देनी पड़ेगी, वरना ये ड्रैगन ना बहुत गंदा आ, मारेंगे मेरे के सारे इलेक्ट्रो को, एक साथ मारते हैं ना गाइस। बाकी यार यहाँ पे बहुत अच्छा काम कर रहे हैं सब, बेबी ड्रैगन, क्वीन, और यहाँ पे मेरी क्वीन को डाउन कर रहा है क्या? चल भाई नहीं कर रहा है भाई। यहाँ से इसको, इसको, इसको मैं छोड़ देता हूँ बेबी को। तो नॉर्मली ये 3 स्टार हो चुका है। एंड यार गाइस जैसा कि आप सब देख सकते हो, ठीक है, तो मैं इसका 3 स्टार कर चुका हूँ, ठीक है। फाइनली इसको मैंने आराम से 3 स्टार कर दिया है, ओके। अभी गाइज यार चलो ये हो गए 3 स्टार और हम लोग हो गए हैं टॉप 1 पे। तो गाइज यार अभी हम और के बहुत सारे बंदों का अटैक दिखाएंगे, जो कि भाई जो परफेक्ट अटैक किया उसकी मैं अटैक दिखाने वाला हूँ, जिसकी माइंड ब्लोइंग अटैक थी। और भाई ये मैंने 3 स्टार हो गई, अभी थ्री थर्टीन से 13 पे अटैक कर लूंगा, हो जाएंगे। मैं इधर से ही जाने वाला हूँ, ठीक है। चलो let's go, चलते हैं इधर से ही गाइस, और इधर से ही चलेंगे, अब जो भी होगा सो देखा जाएगा। तो देखो पहला चीज हम लोग को ना यार एयर डिफेंस तोड़ना है, तो यहाँ पे भाई हम लोग को एक ये बम टावर तोड़ने हैं, ठीक है, और यहाँ से एक इलेक्ट्रो छोड़ देने हैं। ओके पहले इलेक्ट्रो मार इसको, चलो नाइस वन, ये इलेक्ट्रो मारा। चलो बे मारो, फनल बनाओ भाई, फनल बना प्लीज यार, फनल बना दे। नहीं बना पाया यार, फनल नहीं बन पाया यार। I think मुझे लग रहा है ना मुझे चेंज करना पड़ेगा। यहाँ पे इलेक्ट्रो डालता हूँ, ठीक है। चलो भाई यहाँ से अपनी भाई हो गई ये, ये और ये भी, ये भी, ये भी, सब ये सब छोड़ दिया। और यहाँ से क्वीन, राजा और रानी और इन बहके ना यार, बस बहके ना, अलग डायरेक्शन में जाएंगे ना तो दिक्कत होगा यार।
गई अलग डायरेक्शन में, गई गई भैंस पानी में। आरसी भाई अलग ना जाना प्लीज, अंदर की ओर जा। चलो आरसी तो निकाल देगी किसी तरह, टीएच नाइस वन निकाल देगी, आरसी निकाल देगी। इधर से बॉलर सारे के सारे जाएंगे, ठीक है। ओके अभी यहाँ से बैटिंग होगा गाइस, यहाँ से स्टार्ट होगा बैटिंग, ठीक है। चलो इसको पुश करेंगे, इसको पुश करना बहुत ज़रूरी था। ओके अभी गाइस 3 स्टार हो सकता है क्या, इसको पुश कर देते हैं भाई, ये बहुत दिक्कत कर रहा है। ओ भाई टोनेडर, भाई कितने सारे टोनेडर हैं यार। लो भैया ओम फो इधर तो भाई इधर 1 2 3 इधर फिजार छोड़ देता हूँ, तो भाई हो जाएंगे, 3 स्टार हो गए फाइनली एक स्पेल के साथ। तो एक स्पेल हम लोग यहाँ पे स्पैम कर सकते हैं I think. यहाँ पे हम लोग एबिलिटी मार दिया। चलो भाई फाइनली ये मैंने 3 स्टार कर दिया। सो गाइस झूठ मूठ के डर रहा था, बेस थोड़ा सा दिक्कत कर रहा था यार, फनल अपना नहीं बनता ना, दिक्कत होती। तो फिलहाल ये मैंने ये कर दिया कंप्लीट और इसी के साथ हो गए हैं 3 स्टार और हम लोग हो चुके हैं टॉप पे। और एक अटैक हम लोग की अभी नहीं हुई है, जो कि मैं भाई से अगर वो कहूँगा कि एक अटैक वो जो बचा है उनका अटैक, तो वो अटैक कर लेंगे। बाकी एनिमीज का अटैक दिखा देता हूँ। टॉप वाले 2 अटैक बचे हैं, ठीक है, टॉप 15 के 2 अटैक बचे हैं उसके। तो मतलब कि अगर वो बंदा थ्री थ्री स्टार भी निकालता है मेरे बेस पे, तो सिंपल सी बात बता रहा हूँ, 3 स्टार इस पे निकाल दिया, 3 स्टार इस पे निकाल दिया, तब भी वो 36 लाएगा तो मैच जीत सकता है गाइस, वो मैच जीत सकता है। टॉप लेवल के दोनों अटैक बाकी हैं उनके। मुझे एक स्टार और चाहिए, तो मैं किसी तरीके से ये भाई जो बचे हैं, किनका क्या नाम है इनका, टीम अपने टीममेट का, इनसे कहना है किसी तरह वन एंड क्लेशर भाई, क्लेशर भाई आप अटैक करो। और मैं यही कहूँगा क्लेशर भाई जल्दी से अटैक कर लो, और 3 घंटे हैं, ठीक है, 3 घंटे में ये अटैक हो जाना चाहिए पूरा, वरना आपकी वजह से अगर हम लोग हारे तो फिर भाई आपकी भाई लुटिया डूबेगी और आप क्लेन से बाहर हो जाओगे, पहले बता दे रहा हूँ। तो गाइज यार यही है एंड 35 स्टार है। और मैं गाइज यार अभी तक मैं इस पे था, और जैसे कि आप लोग को बेस्ट अटैक में दिखाता हूँ अपने क्लेन की सबसे बेस्ट अटैक, जो कि आ, ये तो भी मेरी थी, ये भी मेरी है। एंड मोहम्मद अरमान भाई जो कि किए थे अटैक बहुत ही सॉलिड तरीके से इन्होंने ब्लीम अटैक किया है, थोड़े फास्ट में दिखा देता हूँ, ठीक है। तो इन्होंने अटैक किया ऐसे और ब्लीम अटैक, जो कि भाई पहले पूरी की पूरी कंपार्टमेंट को लिया है, देख रहे हो कितने अच्छे से भाई, देख रहे हो बस ब्लीम से इन्होंने कम से कम इन्होंने बहुत अच्छा परसेंट थर्टी परसेंट तो निकाल ही दिया है, बेस में कुछ भी नहीं बचा। तो ये चीज था एंड इसीलिए मैं बोलता ब्लीम अटैक करना सीखो। एंड भाई देख रहे हो, ये देखो भाई, ये देखो, ये देखो भाई, कुछ बेस में नहीं बचा। तो फिलहाल देख ही सकते हो बेस का कुछ बचा नहीं, अब बेस में तो आराम से थ्री स्टार हो जाएंगे, ठीक है। बाकी आपको एक और अटैक मैं दिखाता हूं जो कि बहुत ही अमेजिंग एंड बहुत ही अच्छा अटैक था, काल भाई, काल इल भाई का, काल इल भाई का अटैक, जो कि ये थे, ये अटैक का है हाइब्रिड अटैक आई थिंक, ये भी ब्लीम अटैक है जो कि इन्हीं का है। देखो इन्होंने ब्लीम से बहुत अच्छा वैल्यू निकाला और सुपर विजार्ड अटैक किया था जिसमें गजब का इनको वैल्यू मिला इस वाले में भी। जैसे कि देख सकते हो बीच का कंपार्टमेंट गायब, बस दो एल एक्स स्केटर शॉट और एक एक्सपो बचा, वो भी ग्राउंड पे है, तो बस ये एयर अटैक करेंगे, वो भी सुपर बारबेरियन के साथ ही इन्होंने अटैक किया। क्वीन को एक साइड छोड़ा है, बाकी बारबेरियन को थोड़ा थोड़ा छोड़कर फनल बनाया ताकि क्वीन अंदर जा सके, बारबेरियन अंदर जा सके। नाइस वन यार, बहुत ही अच्छी अटैक एंड बहुत ही नॉर्मल तरीके से इसे थ्री स्टार निकाला, माइंड ब्लोइंग ओपी वाला। गाइज अगला अटैक आप लोग को मैं दिखा देता हूं, जिस भाई ये तो था काल भाई का, अगला अटैक है स्काई नाइफ भाई का। स्काई नाइफ भाई का अटैक मैं दिखाता हूं। इन्होंने भी बहुत अच्छा इलेवन का होकर और ट्वेल्व पे अटैक किया है, जो कि माइंड ब्लोइंग अटैक था। थोड़ा फास्ट करते हैं, इन्होंने भी ब्लीम यूज किया है। तो blim attack is the best attack, आप लोग को मैं पहले बता दे रहा हूं। देखो ब्लीम अटैक से क्या सीन होता है, देख रहे हो कंपार्टमेंट भाई सारे के सारे गायब हो चुके हैं। तो मैं ब्लीम अटैक में भी सोचा था, कोशिश किया था, बट यार वो 14 था तो इसलिए थोड़ी दिक्कत हुई, उसकी मोनोलिथ ने बहुत गंदा डैमेज दिया मुझे, बट कोई नहीं यार। एंड uh, मेरी कोशिश मैं फेल किया था, थोड़ा मुझे गलती की थी, उसमें चूक क्या थी गलती वो आप मुझे कमेंट सेक्शन में बताइएगा, ठीक है। सो आई होप ये वीडियो आप लोग को अच्छा लगा होगा। बाकी यार अटैक तो आप लोग देख ही लिए। सो गाइज यार और भी आप सबको अटैक, बाकी इलेक्ट्रो अटैक किया है उन्हीं के साथ, और किसी का अटैक था जो कि मैं, ये किसका अटैक था, जाहिद खान भाई का, जाहिद खान भाई का अटैक दिखा देता हूँ। तीनों ने भी ब्लीम अटैक किया है। तो गाइज यार यही अटैक था आप सभी को, एंड इन्होंने भी प्रेजेंट किया अपनी पूरी की पूरी अटैक को, जैसा कि आप सब देख सकते हो। तो एंजॉय करो, मैं सारे के सारे लोगों का थोड़ा थोड़ा क्लिप दिखा देता हूँ। जाहिद खान भाई का अटैक था ये, और इन्होंने भी ब्लीम अटैक किया है।
और भाई साहब, भाई जैद खान भी निकाल दिए काल वाईटी स्काई नाइफ भाई। बाकी यार इन्होंने एंड डेथ स्टोन भाई का अटैक देखो, डेथ स्टोन भाई ने भी ब्लीम अटैक किया है क्या इन्होंने भाई ब्लीम अटैक किया है, बट ये टीएच लेने के लिए ये इसमें सुपर आर्चर नहीं यूज किए, बस हीलर यूज किए हैं इन्होंने। फास्ट करता हूँ। एंड ये पहले क्वीन को चार्ज किया है, हाइब्रिड अटैक छोड़ा है और ये कंपार्टमेंट लिया है इन्होंने। फिर उसके बाद क्वीन को चार्ज करके क्वीन को अंदर की ओर लेके गए बहुत ही अच्छी तरीके से यार, सूझबूझ के तरीके से भाई गजब यार, क्वीन से क्या ही वैल्यू निकाला है इन्होंने। ओपी यार, hybrid attack, this is a pro player attack इसको बोलते हैं। एंड यार हाइब्रिड अटैक हर कोई नहीं कर पाता, तो क्या आप हाइब्रिड अटैक कर पाते हो मुझे कमेंट सेक्शन में बताना। आप किस चीज में बेस्ट हो, किस तरीके के अटैक में बेस्ट हो, आप लोग कमेंट सेक्शन में बताइएगा। आई होप ये वीडियो आप लोग को अच्छा लगा होगा। एंड यार गाइज आप सभी से मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, जय हिंद जय भारत। और गाइज आप लोग प्लीज यार ये सारे अटैक स्ट्रेटजी आप लोग को अच्छी लगी होगी तो मुझे कमेंट सेक्शन में बता दीजिएगा। फिलहाल यार हम लोग वॉर लीग में टॉप पे चल रहे हैं और टॉप पे आई थिंक रहना मुझे चाहिए, क्योंकि यार अगर हम लोग जीतेंगे तभी टॉप पे रहेंगे, हारेंगे तो टॉप पे नहीं रहेंगे, टॉप थ्री में आ जाएंगे। बट यार जीतना जरूरी है यार, अगर जीतेंगे नहीं तो हारेंगे भाई, ये तो फिक्स है। तो गाइस यार फिलहाल आज के लिए बस यही था, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, जय हिंद जय भारत एंड जय महाराष्ट्र, लव यू गाइस।